Hello friends, दोस्तों मैं हूँ Sanjeev और आप देख रहे हो हमारा चैनल Learning Fire है दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने WhatsApp payment की setting कर सकते हैं अपने mobile पे मैं आपको उसका पुरा live step by step पूरा करके दिखाने वाला हूँ आज की इस वीडियो में तो अचले दोस्तों शुरू करते हैं यह वीडियो तो दोस्तों सबसे पहले आप अपने mobile में WhatsApp को open कर लीजिए तो मैं सबसे पहले अपने mobile में WhatsApp open कर लेता हूँ आप उपर में देखोगे एक setting का option आता है WhatsApp में आपको setting में जाना है तो आप देखोगे आपके payment का option आ रहा है अगर आपके वर्चप में यह payment का option नहीं आ रहा है तो इसके लिए आपको क्या करना है इसके लिए मैंने एक अलक्सी वीडियो बनाया है आप हमारा wall-up वीडियो देख लीजिए उसके बाद आपको payment में क्लिक करना है उसके बाद आपके सामने bank कों की list आ जाएगी जिस भी bank में आपका account है उस bank को आप चूज कर लीजिए जैसे मैंने SBI चूज किया है आपको धियान रखना है जिस number चे आपका वर्चप चल रहा है वही number आपके bank में होन तो यह आपका setup complete हो जाएगा यानि कि यह bank account इसमें add हो गया है एकली मैंने इसका UPI पहले create कर चुका हूँ भी map में तो इसने मुझसे UPI pin वगार सेट करने को नहीं कर आए तो उसके बाद आप उपर में आ रहा है now you can send and receive payment वायर UPI तो मैं अपने किसी भी friend को इसके थूप payment कर सकता हूँ आप चाहे तो अपना UPI pin change कर सकते हो या फिर reset कर सकते हो और आप चाहे तो यह account delete भी कर सकते हो और नीची पर आया है add new account तो आप नए account इसमें add भी कर सकते हो तो दोस्तों यह तो था आप अपने WhatsApp में first time UPI को कैसे setup करोगे दोस्तों अगर आप यह जाना चाते हो कि आपके WhatsApp में यह payment का option कैसे आएगा तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों अगर आप भी अपने WhatsApp account में वह payment का feature चाहते हो तो आपको दो चीज़ करनी होगी एक तो हमारे learning Friday YouTube की channel पर आपको subscribe करना होगा और दूसर आपको हमारा Facebook का जो learning Friday का page है उसको भी like करना पड़ेगा उसके बाद आपको वहाँ पर अपना number send करना है दोस्तों उसके बाद आपको हमारे Facebook page में जो comment का section है उसमें अपना WhatsApp का number डालना है मगर दोस्तों यह ध्यान रखना है जब भी आप अपना number send करोगे उससे पहले आप आपको अपना WhatsApp का जो version है उसको update कर रखना है मैं आपको बता रहता है आपको दोस्तों अगर आपको अपना WhatsApp Android phone में चला रहे हो तो आपको अपना WhatsApp का 2.18.46 वाला version update रखना होगा उसी की बाद हम आपको option send कर सकते हैं otherwise हम आपको वह feature send नहीं कर पाएंगे दोसरा अगर आपक 18.21 वाला version at least update रखना होगा तभी हम आपको वह payment feature send कर सकते हैं तो दोस्तों I hope आपको हमारी वीडियो पसंद आए होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को आप कर देजिए like को share अगर आप हमारी चैनल भीकल नहीं है दोस्तों तो हमारे चैनल क को subscribe कर लीजिए क्योंकि मैं ऐसी तके useful information के साथ आता रहता हूँ